विश्नु अगरवाल की जमानत अर्जी पर हाई कोट में अब 18 दिसम्बर को सुनवाई नमस्कार आजाफ सिपाही में आपका स्वागत है मैं हूं राहुल सेंग विश्नु अगरवाल की जमानत अर्जी पर जारकन हाई कोट में सुनवाई अब 18 दिसम्बर को होगी यह मामला हाई कोट के नयमूर्थी दीपक रोशन की कोट में सुचिबर था पिछली सुनवाई में मामले में कोट ने एडी को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया था सुनवाई के दौरान प्राट्टी की ओर से कोट को बताया गया था कि मामले में विश्नु अगरवाल के खिलाफ अब आरोप पत्र दाखिल हो चुका है ऐसे में उन्हें जमानत दी जाए बता दें कि 31 जुलाई 2023 को रात करीब दस बजे एडी ने विश्नु अगरवाल से पूस्ताष के बाद ग्रफतार किया था दरसल विश्नु अगरवाल पा चेशायर होम रोड पर एक एकड़ जमीन गलत धंक से खरीदने का आरोप है इडी ने अपनी जाश में पाया था कि इसे जमीन के मुल दस्तावेज में चेड़चाड की गए थी कुलकतर रेश्ट्री कार definite में रखे मुल दस्तावेज में चेड़चाड कर रायत का नाम पदला गया था जिसके बाद विश्नु अगरवाल ने ये जमीन खरीदी थी जा साजी कर मुल दसावेज में चेट शड़ कर गंगाधर राय को इस जमीन का फर्जी मालिक बनाय गया था बाद में गंगाधर राय के पोते राजेश राय से यह जमीन खरीद विक्री की गई थी